नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। कोरोना महामारी के खिलाफ लड़ने में संजीवनी साबित हुए दो वैक्सीन कोविशील्ड एंड कोवैक्सीन को खुले बाजार में उतारने की अनुमति ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया ने मंजूरी दे दी है। ये मंजूरी कुछ शर्तों के साथ दी गई है और इसको लगाने के लिए गाइडलाइंस का पालन करना अनिवार्य होगा। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने साफ कहा है कि इसका ये हरगिज मतलब नहीं कि निःशुल्क वैक्सीनेशन जो प्रोग्राम चल रहा है वो बंद हो जाएगा, वो एज it is चलता रहेगा। गुरुवार को ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया ने यह फैसला लिया। आपको बता दें कि वैक्सीन तो कई लग रही है, लेकिन शुरुआती दौर में जो वैक्सीन शुरू हुई थी वो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की जो वैक्सीन है कोविशील्ड और भारत बायोटेक की कोवैक्सीन, ये दोनों ही सबसे ज़्यादा लगाई गई है और इन्हीं दोनों को मंजूरी मिली है। DCGI के मुताबिक मेडिकल स्टोर पर वैक्सीन नहीं मिलेगी। टीके की खुराक अस्पताल और क्लिनिक से खरीदी जा सकती है। टीकाकरण डाटा हर छः महीने में डीसीजीआई को जमा करना होगा। कोविन ऐप पर भी डाटा अपडेट किया जाएगा। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया के मुताबिक निःशुल्क टीकाकरण का सरकारी अभियान जारी रहेगा। केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन ने अब कोवैक्सीन और कोविशील्ड की अनुमति को आपातकालीन स्थितियों में प्रतिबंधित उपयोग के साथ साथ वयस्क आबादी के लोगों के लिए कुछ शर्तों के साथ अनुमति दी है। आपको बता दें कि कोरोना टीकाकरण को लेकर के जो अभी तक के अपडेट हैं उसके मुताबिक 95% से ज़्यादा लोगों को पहली खुराक और 75% से ज़्यादा लोगों को दूसरी खुराक लग चुकी है, जबकि 97.03 लाख की आबादी को बूस्टर डोज लग चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक 27 जनवरी तक भारत में बाईस लाख दो हज़ार चार सौ बहत्तर कोरोना के सक्रिय मामले हैं और जो पॉजिटिविटी रेट है वो 17.75% है। ग्यारह राज्यों में पचास हज़ार से अधिक सक्रिय मामले हैं। महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल में तीन लाख से अधिक सक्रिय मामले हैं। तो आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।